सीएम हेमंत सोरेन के छोटे भाई विधायक बसंत सोरेन और मांडर विधायक bandhu tirkey के भाषण से झारखंड प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों का एक बड़ा तबका आहत है। उनके खिलाफ अधिकारियों ने रांची के एक होटल में आपातकालीन बैठक बुलाई और आंदोलन करने का ऐलान किया है। अधिकारियों का आरोप है कि दोनों विधायकों ने भरी सभा और टीवी चैनलों में अभद्र और अमर्यादित टिप्पणी की है।
इक्कीस जनवरी को माननीय विधायक श्री bandhu tirkey जी के द्वारा चान्हो प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं चान्हो <clears throat> अंचल अधिकारी के विरुद्ध सार्वजनिक मंच से बहुत ही अमर्यादित और अभद्र टिप्पणी की गई। साथ ही एक निजी चैनल में भी उनके द्वारा प्रखंड एवं अंचल अधिकारियों के प्रति बहुत ही खराब शब्दों का प्रयोग किया गया। आपने यह भी देखा होगा कि 26 जनवरी को एक पॉलिटिकल कार्यक्रम में माननीय विधायक श्री बसंत सोरेन जी के द्वारा माननीय मुख्यमंत्री जी की उपस्थिति में प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं अंचल अधिकारियों के प्रति बहुत ही खराब बातें की गई और अपने कार्यकर्ताओं को उकसाने वाली बातें कही गई। मैं उन बातों को रिपीट करने में भी हमें बहुत शर्म आ रही है।
झारखंड प्रशासनिक सेवा के बैनर तले आयोजित बैठक के बाद संगठन के अध्यक्ष राम कुमार सिन्हा ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि कांके के अंचल अधिकारी के खिलाफ विभागीय कार्रवाई पक्षपातपूर्ण है। संगठन ऐसी कार्रवाई का विरोध करती है।
अभी हाल में आपने देखा होगा कि अंचल अधिकारी हमारे जो हैं कांके, उनको निलंबित कर दिया गया। मैं निलंबन पर कोई प्रश्न नहीं उठा रहा हूँ, लेकिन निलंबन जिस प्रकार से किया गया उनका पक्ष नहीं लिया गया। आप भी जानते हैं कि जो हमारी नियमावली है और जो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस जिसको कहते हैं, उसके अंतर्गत दोषी पदाधिकारी जिसको आप मान रहे हैं, बिना उसका पक्ष लिए आप उसको सस्पेंड नहीं कर सकते।
राज्य प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों के इस बैठक में निर्णय लिया गया है कि विधायकों के टिप्पणी और अधिकारियों के खिलाफ की जा रही कार्रवाई के खिलाफ चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। इसके पहले मुख्यमंत्री से मिलकर उन्हें ज्ञापन भी सौंपी जाएगी।
अगर सरकार हमारे वैलिड मांगों को नहीं मानती है और जिस प्रकार से अभद्र व्यवहार हमारे पदाधिकारियों के विरुद्ध किया जा रहा है उस पर अगर वो नहीं लगाती है लगाम, तो ज़रूर हम अंत में स्ट्राइक के लिए भी बाध्य होंगे, जिसके लिए यह संघ उत्तरदायी नहीं होगा।
आपको बता दें कि 21 जनवरी को चान्हो प्रखंड मुख्यालय में आयोजित किसान मेला कार्यक्रम के दौरान सार्वजनिक मंच से विधायक bandhu tirkey के द्वारा चान्हो बीडीओ और सीओ के खिलाफ कार्रवाई की गई, साथ ही अमर्यादित और अभद्र टिप्पणी की गई थी। वहीं 26 जनवरी को दुमका में एक राजनीतिक कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मौजूदगी में विधायक बसंत सोरेन द्वारा आपत्तिजनक टिप्पणी भी की गई थी।